चलो ग्रेट, आ जाओ बच्चों। हाँ जी, उसके बाद जो आता है कुछ एक्सेप्शंस हैं। देखो जी, अगर 234 सी का ब्याज निकालना है और अगर आप 44 एडी और एडीए में कवर्ड हो, मान लीजिए सेम क्वेश्चन होता और बंदा कवर्ड होता 44 एडी में, तो 234 सी के ये तीन ब्याज नहीं लगते ना, एक दो और ये तीन। उनका तो 15 मार्च को ही डी डे है, एक लाख आ जाने चाहिए थे, नहीं आए नील, तो एक महीने का ही ब्याज ही लगेगा ना उसमें। 234 सी का ब्याज 44 एडी वालों के लिए और 44 एडीए वालों के लिए, क्योंकि उनकी तो ड्यू डेट ही 15 मार्च तक है, एक महीने का ब्याज है उन पर तो। हाँ, बी और सी सेम चलेगा उनके लिए, ठीक है बात। अच्छा, अब ये कुछ 234 सी की दो एक्सेप्शंस हैं, 234 सी की दो एक्सेप्शंस हैं। क्या एक्सेप्शंस हैं देखिए जरा, ये दो एक्सेप्शंस यहाँ हैं। गवर्नमेंट कहती है भाई, गवर्नमेंट थोड़ी स्ट्रिक्ट नहीं लग रही, वो कह रहे हैं जी 15% हो जाना चाहिए 15 जून तक, 45% हो जाना चाहिए 15 सितंबर तक। अरे यार एस्टिमेशन में गलती हो जाती है। गवर्नमेंट कहती है ऐसा कर, तेरा टैक्स दिया हुआ जमा करवाया हुआ 15 जून तक अगर 12% भी हो जाए तो हम ब्याज नहीं लगाएंगे। तो क्वेश्चन अगर यहाँ पर ये होता कि भाई इस केस के अंदर इस बंदे ने 15,000 जमा करवाने थे इसको, नो डाउट अबाउट दैट, लेकिन इसने अगर 12,000 भी जमा करवा रखे थे, यहाँ पर 12,000 भी जमा करवा रखे थे, तो इसके ऊपर ब्याज यहाँ पर नील हो जाता अगर 12 भी जमा करवा रहे। वैसे जो डेफिशिएंसी आ रही है, 3 की कमी आ रही है, लेकिन चलो बारह, बारह परसेंट दे दे, और यहां पर दूसरी इंस्टॉलमेंट में 36,000 रुपए भी कर दे तो हम ब्याज नहीं लगाएंगे। तो शुरू की दो इंस्टॉलमेंट्स में 12 और 36 है। लेकिन बेटा अगर यहां पर 10 है, मान लीजिए ऊपर 10 है और यहां पर 36 की जगह बंदे ने 30 दिए हुए हैं, बताइए ब्याज कितने पे लगेगा? जो 1% का ब्याज लगाना है, आपने एडवांस टैक्स पहले पढ़ रखा हो तो ये चीजें समझ आएंगी, याद रखिएगा। अगर आपने पढ़ रखा हो एडवांस टैक्स, तो अगर आपको किसी चैप्टर की स्पेसिफिक क्लास लेनी है फुल वाली, तो प्लीज आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, यस 87000 99028। तो अगर कोई आपका चैप्टर वीक है स्पेसिफिकली इनकम टैक्स में, तो स्पेसिफिक क्लास के लिए आप मुझे 87000 99028 पे बता सकते हैं कि सर मुझे इस पूरे लेक्चर की या पूरे सब्जेक्ट पूरे टॉपिक की क्लास लेनी है, तो वो मेरा वीक है, ठीक है। तो आप मुझे प्लीज इन्फॉर्म करेंगे 87000 99028 पर कि सर मेरा ये पर्टिकुलर चैप्टर वीक है, मुझे इसी की फुल फ्लेज क्लास लेनी है। ये रिवीजन बैच है तो इसमें मैं ये सपोज करके रख रहा हूं प्यारे बच्चों ने कुछ पढ़ रखा है। अब इस केस में ब्याज पता है, ब्याज 12 से 15 नहीं देखेंगे, पूरे 5000 पे एक परसेंट का ब्याज लगेगा तीन महीने का। अगर 30 जमा होते तो पूरे 15 पे ही एक परसेंट का ब्याज लगता तीन महीने का। तो 12 और 36 तक दे दोगे तो इग्नोर, लेकिन 10 परसेंट दोगे, 30 परसेंट दोगे सेकेंड इंस्टॉलमेंट में तो पूरा डिफरेंस लगेगा। 36 से 45 नहीं, 30 से 45 का डिफरेंस देखेंगे, इस बात को याद रखिएगा। क्लियर बात? और दूसरी एक्सेप्शन है बेटा, दूसरी एक्सेप्शन है कि कुछ ऐसी इनकम्स होती हैं जो आपकी ड्यू डेट ऑफ इंस्टॉलमेंट्स के बाद आती हैं, जैसे कैपिटल की, पता नहीं बेटा, अनएक्सपेक्टेड इनकम्स कहते हैं, अनएक्सपेक्टेड इनकम, कैपिटल इनकम भी आ जाए, कैजुअल इनकम भी आ जाए, डिविडेंड इनकम भी आ जाए, या नया बिजनेस स्टार्ट किया और इंस्टॉलमेंट जा चुकी है। जैसे कोई मेहमान आ जाए ब्रेकफास्ट के बाद, अब ब्रेकफास्ट की तैयारी तो नहीं करी, मेहमान आ जाए लंच के बाद, ना लंच की तैयारी करी थी उसके लिए, ना ब्रेकफास्ट। मेहमान आ जाए शाम के नाश्ते के बाद, तो ना नाश्ता खिला पाए शाम का, ना लंच खिला पाए, ना ब्रेकफास्ट। मेहमान आ जाए डिनर के बाद, ना नाश्ता सुबह का, ना लंच खिलाया उसको, ना, क्योंकि हमें पता ही नहीं था। उस केस में गवर्नमेंट कहती है उन इनकम्स का सारा टैक्स रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट में दे दीजिए, उन इनकम का सारा टैक्स रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट्स में दे दीजिए। और वो इनकम अगर 15 मार्च के बाद आए तो बेटा 31 मार्च तक दे दीजिए। तो हम इन इनकम्स के कारण जो आपका टैक्स गड़बड़ा जाएगा ब्याज नहीं लगाएँगे। तो कभी कभार अनडिटर्मिन्ड अनएक्सपेक्टेड इनकम आ जाती है, तो उस केस के अंदर, यस मेरे बच्चों, उस केस के अंदर, उस केस के अंदर आप क्या कर सकते हैं, आप बैलेंस इंस्टॉलमेंट्स में, बैलेंस इंस्टॉलमेंट्स में टैक्स दे दीजिए, तो आपका इन, इन इंस्टॉलमेंट्स के कारण जो, इन अमाउंट के कारण जो अमाउंट गड़बड़ाएगा इग्नोर कर देंगे। छोटा सा एग्जांपल देख के इस कॉन्सेप्ट को अभी मैं आपको बताऊँगा। जैसे बेटा देखो, न्यू बिजनेस स्टार्ट किया, न्यू बिजनेस स्टार्ट किया, कब स्टार्ट किया सर? अरे सर मैंने ना 15 जनवरी 2023 को स्टार्ट किया और इससे मेरी टोटल इनकम आई है 10 लाख रुपए। टैक्स कितना बनता है? एक लाख सत्रह हजार रुपए, ठीक है। अच्छा, अब आपने 15 जून को कितना एडवांस टैक्स दिया होगा? 15 जून 2022 को एडवांस टैक्स नील नहीं दिया सर मैंने। 15 दिसंबर को कितना एडवांस, 15 नौ सितंबर को कितना दिया होगा? 80 नील। सुनो मेरी बात, 15 दिसंबर को एडवांस टैक्स कितना दिया होगा? 80 नील। और 15 मार्च 2023 को सर मैंने पूरे एक लाख सत्रह जमा करवा दिए। अब इसकी शुरू की 3 इंस्टॉलमेंट से एडवांस टैक्स तो नहीं था, तो बताइए 234 सी का ब्याज कितना लगेगा? 234 सी का ब्याज कितना लगेगा? 234 सी का ब्याज कितना लगेगा बच्चों?
पहले केस में भी नील, आपका डेफिशिएंसी तो है और नील। अच्छा तो आपने बैलेंस में कर दिया ना, ये इनकम कब आई? तीन इंस्टॉलमेंट के बाद इसका सारा टैक्स आपने लास्ट इंस्टॉलमेंट में दे दिया, ठीक है, तो आपका ब्याज यहाँ पर लगेगा नहीं। अच्छा, बिजनेस स्टार्ट करते 16 मार्च को, तो बेटा 31 मार्च तक दे देना। लेकिन अगर सुन लो मेरी बात, इसी क्वेश्चन में 15 मार्च 2023 को तुमने 1 लाख जमा करवाए और तुमने बाकी 16 मार्च 2023 को 17,000 जमा करवाए, अब क्या होगा बताओ? 15 मार्च 23 को 1 लाख जमा करवाए, अब गवर्नमेंट कहती है बेटा नॉर्मल 234C लगेगा। नॉर्मल कैसे? 15%। अच्छा, अब 15% ऑफ 1,17,000 गवर्नमेंट देखेगी होने चाहिए थे, उस पे 1% ब्याज, 45% ऑफ 1,17,000 उस पे ब्याज, 75% ऑफ 1,17,000 उस पे ब्याज, into one upon hundred into three into one upon hundred into three into one upon hundred into three. और लास्ट में आपने 1 लाख दिए ना, हाँ 1 लाख दिए, तो आपका 17,000 पे ब्याज लगेगा। तो आपका 17,000, क्योंकि एक, आपने 1 लाख सत्रह होने चाहिए थे, 1 लाख तो दे ही दिए ना 15 मार्च को, तो 17,000 पे 1%, 17,000 पे 1% इंटू तीन। क्यों पूरे पे क्यों लगा रहे हैं, हमने दिया ही नहीं ना, इसलिए आप पूरा का पूरा जमा करवा दो एक लाख सत्रह पंद्रह मार्च को। चलो जी, मेहमान आया हुआ है, शाम को नाश्ते के बाद डिनर पूरा करवा दो। आपने 3 चीजें नहीं खिलाई पुरानी, कोई दिक्कत नहीं, श-, आगे तो पूरा करो। चलिए नेक्स्ट आते हैं जी, ये हो गया इंटरेस्ट ऑन रिफंड। अब आपने टैक्स ज्यादा जमा करवा दिया है तो आपको ब्याज मिलेगा आधा परसेंट पर, पर मंथ के हिसाब से, आधा परसेंट पर मंथ के हिसाब से ब्याज मिलेगा। कब से? 1 अप्रैल असेसमेंट ईयर से, डेट ऑफ रिफंड। छोटा सा एग्जांपल देख लीजिए 244A का, छोटा सा एग्जांपल देख लीजिए 244A का। देखो बेटा, तुम्हारा tax as per return of income 1 lakh बनता है, इंक्लूडिंग 4% एजुकेशन सेस। तुमने जमा कितना करवा दिया? अरे जमा मैंने एक बीस करवा दिया। अच्छा, और रिटर्न कब फाइल करी थी? सर रिटर्न तो फाइल मैंने कर दी अच्छे बच्चे की तरह 31 मार्च। रिफंड इशू हुआ है, कब इशू हुआ है? 31 दिसंबर 2023 को। हाँ जी, पहले तो अमाउंट ऑफ रिफंड बताना जरा, अमाउंट ऑफ रिफंड।
रिफंड का अमाउंट बताओ। What will be the amount of refund? Sir amount of refund will be twenty thousand. हाँ जी बिल्कुल ट्वेंटी थाउजेंड। इंटरेस्ट मिलेगा तुम्हें दो सौ चौवालीस ए के अंदर, जो रिफंड का अमाउंट है बीस हजार, आधा परसेंट पर मंथ, और एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से इकतीस बारह दो हज़ार तेईस, part of the month full month हो जाता, तो ये बना बेटा बीस हजार इंटू आधा परसेंट पर मंथ इंटू नौ महीने, मेरे हिसाब से नौ सौ रुपये, देखना ज़रा, अगर हम साढ़े चार और नौ सौ रुपये बन रहा है शायद, चेक करो कैलकुलेशन चेक करो, तो आपको टोटल जो इशू होगा वो होगा बीस हज़ार नौ सौ। देखो ज़रा एक बार कैलकुलेशन चेक करो, तो जो आपने एक्सेस टैक्स दे दिया है एक अप्रैल से डेट ऑफ इशू तक आधा परसेंट, चलाक बढ़ी है गवर्नमेंट, चार्ज करती है एक देती है आधा। बोलो जी क्लियर बात, क्लियर है बात? चलो जी आइए जरा सॉल्यूशन के बाद, इसी में अगर मान लीजिए टैक्स आपने पे किया होता, टैक्स पे किया होता आपने एक लाख आठ हजार, अब रिफंड का अमाउंट क्या होता बताना जरा, रिफंड का अमाउंट क्या होता? बनता एक लाख था, रिफंड का अमाउंट क्या होता बताइए? रिफंड का अमाउंट आठ हजार होता, इंटरेस्ट नहीं मिलता अब तुम्हें। अच्छा क्यों? क्योंकि रिफंड का amount minimum ten percent of the tax होना चाहिए, रिफंड का amount minimum ten percent of the tax होना चाहिए। हमारा टैक्स कितना है? एक लाख, मिनिमम रिफंड दस हजार होगा तो ब्याज मिलता है। ऐसा ही था ना टू थर्टी फोर बी में भी तो कहा था ना दस परसेंट कमी पे टू थर्टी फोर बी नहीं लगाते, तो मिनिमम टेन परसेंट आपका रिफंड का अमाउंट होगा तो ब्याज मिलेगा। पिछले केस में एक लाख था, उसका बीस परसेंट बन रहा था रिफंड बीस हजार, यहाँ पर आपका रिफंड एक लाख का दस परसेंट दस हजार, उससे कम बन रहा है तो ब्याज नहीं मिलता। रिफंड तो मिलेगा, रिफंड तो पांच सौ रुपये का भी मिलेगा, ब्याज मिलता है मिनिमम टेन परसेंट होना चाहिए। तो रिफंड का अमाउंट आपका यहाँ पर दस परसेंट नहीं है, इसलिए ब्याज नहीं मिलेगा। चलिए।